मेरा नाम आरव है। मेरी उम्र इस समय 22 साल है और मैं जयपुर में हॉस्टल में रहकर चार्टर्ड अकाउंट की पढ़ाई कर रहा हूँ, पर मैं शादीशुदा हूँ। यह घटना मेरे साथ दिसंबर 2021 में घटित हुई, जो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ। मेरे मामा के लड़के की शादी थी तो एग्ज़ाम खत्म होने के दूसरे दिन ही मैं शादी के लिए निकल गया। वहीं पास के ही गांव में मेरा ससुराल था और बीबी की प्रेगनेंसी का नौवां महीना चल रहा था तो मेरी बीबी अपने मायके आई हुई थी। एग्ज़ाम की वजह से तीन महीने से मेरी पत्नी से मिलना हो नहीं पाया था। इस कारण मामा के घर से मैंने सीधा ससुराल चला गया। मेरे ससुराल वाले अपने खेत वाले घर में रहते हैं। ससुराल में मेरे सास ससुर, मेरे दो साले और एक साली है। दोनों साले पास के शहर में रहते हैं। इस कारण अभी घर पर मेरे सास ससुर, मेरी पत्नी और मेरी साली ही थे। थोड़ी देर तक औपचारिक बातें हुई। रात को सबके साथ खाना खाने के बाद तकरीबन दस बजे मैं दूसरे रूम में सोने के लिए चला गया। और लोग दूसरे कमरे में सोने चले गए थे। मेरा बिस्तर वहीं चारपाई पर लगा हुआ था। वहीं पास में ज़मीन पर मेरी साली भी सोई हुई थी। उसका सर दर्द हो रहा था तो मैंने उसे बोला, तुम चारपाई पर सो जाओ तो वह चारपाई पर आ गई। मैंने नीचे लेट गया। इस समय तक मेरे मन में मेरी साली साहिबा का, जिसका नाम पूजा है, उसके लिए कोई गलत ख्याल नहीं आया था। मुझे नींद नहीं आ रही थी तो मैं अपना फ़ोन चलाने लग गया। पूजा के सर में दर्द हो रहा था तो वो उठकर अपने सर पे विक्स लगाने लगी, लेकिन उसका सर दर्द कम नहीं हो रहा था तो मैंने उसे बोला, मैं मालिश कर देता हूँ, तो वह चारपाई से उतरकर नीचे आ गई। सर्दी का समय था तो वह अपना सर मेरी गोदी में रखकर सो गई और मैं मालिश करने लगा। मालिश करते करते मेरा मन होने लगा, जिसका उसे भी पता लग गया, लेकिन वो ऐसे ही लेटी रही और मज़ा लेने लगी। थोड़ी देर मालिश करवाने के बाद वह वापस चारपाई पर लेट गई। अब मेरे मन में भी उसे प्यार का विचार आने लगा, लेकिन मैं पहल भी नहीं करना चाह रहा था तो मैं ऐसे ही लेटे लेटे फ़ोन चलाने लगा और पूजा भी चारपाई पर लेटी हुई मेरी ओर देख रही थी। अब उसका भी मन होने लगा तो वापस चारपाई से उतरकर मेरे रजाई में घुस गई। मुझे अब पूजा की ओर से संकेत मिल चुका था तो मैंने भी उसके शरीर को सहलाने लगा और उसकी गर्दन पे किस करना शुरू कर दिया और इसके साथ ही उसके मुंह में से हल्की हल्की आवाज़ निकलने लगी। हाथ उसके शरीर को सहलाते हुए उसके सलवार तक पहुंच चुके थे। मैंने उसका कपड़ा उतार दिया और उसने नीचे कपड़ा पहन रखे थे।
और मैं उसके शरीर को सहलाने लगा। मैंने भी अपना कपड़ा उतार दिया, फिर मैं प्यार करने लगा और समय रहते मैंने उसको किस करने लगा। हालांकि मेरा अभी तक हुआ नहीं था, तो मैंने उसके पाँच मिनट तक ऐसे ही उसको प्यार करने लगा। उस रात मैंने उसको एक बार प्यार किया और अब सुबह हम दोनों अपने अपने बिस्तर पे जाकर सो गए, क्योंकि गांव में सभी लोग सुबह जल्दी उठ जाते हैं। उसके बाद मैं एक रात और वहां रुका और मैंने जमकर साली को प्यार किया। उसके बाद मैं वापस जयपुर आ गया। दोस्तों, यह कहानी केवल मनोरंजन के लिए बनाई गई है, इसका वास्तविक जीवन से कोई लेना देना नहीं है। दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी प्लीज़ comment करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।